हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट Just For Code। दोस्तों आ गया हूं आप लोग के लिए एक और अमेजिंग चैप्टर लेके। JavaScript में ES6 tutorial का ये चैप्टर है दोस्तों, यानी कि यहाँ पर देखिए ES6 JavaScript tutorial for beginner, इसी में ये वीडियो जाएगा। MODULE का कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे आज हम, यानी कि MODULE का जो कॉन्सेप्ट है ES6, ES6 में उसको हम पढ़ेंगे, उसको हम एक्सप्लोर करेंगे। दोस्तों यहाँ पर देखिए इसमें अलग-अलग तरीके से बहुत सारी चीज़ों को समझाया गया है, इसको जरूर देखना, बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। अगर आप ES6 के फील्ड में आगे बढ़ना चाह रहे हैं तो इस वीडियो, इस वाले प्लेलिस्ट को पूरा ब्राउज करके देखिए जरा, ठीक है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे तो देखिए ई कॉमर्स, यानी कि यहाँ पर real time project, JavaScript real time project, इसमें जो है ई कॉमर्स नाम का एक चैप्टर है, उसको जरूर देखिए जरा, उसको देखिए आप लोग, बहुत बड़ा project है वो, उसको भी देखिएगा ज़रूर। इसमें चलते हैं, यानी कि अपने का वी एस कोड को ओपन करते हैं और ES6 का जो MODULE वाला चैप्टर उसको भी समझ लेते हैं जरा। आइए जरा वी एस कोड में इसको कट कर देंगे। सबसे पहले आपको वी एस कोड में अपने लाइव एक्सटेंशन यानी कि लाइव सर्वर नाम का एक एक्सटेंशन डाउनलोड करना है, क्योंकि आज का जो चैप्टर है वो लाइव सर्वर के बिना नहीं चलेगा। तो यहाँ पर लिखिए जरा लाइव सर्वर, इस तरीके से लिख देना लाइव सर्वर, है ना। तो ये जो एक्सटेंशन होगा ये वाला, इस पर क्लिक करेंगे पहले वाले पे, और यहाँ पर देखिए आप लोगों में इंस्टॉल दिख रहा होगा, तो इंस्टॉल कर लेना है। अगर अनइंस्टॉल का सिंबल होगा तो इसका मतलब आप में पहले से ही वो इंस्टॉल्ड है, ठीक है, तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद फिर से आएंगे, फाइल पे क्लिक करेंगे यहाँ पर, और यहाँ पर ओपन फोल्डर कर लेंगे। यहाँ पर जाएंगे इस तरीके से ओपन फोल्डर पे क्लिक करेंगे और डेस्कटॉप पे जा करके हम एक फोल्डर बना, यानी कि डेस्कटॉप जो है उस पर जाएंगे और ऐप के नाम से न्यू फोल्डर बनाएंगे। तो यहाँ पर ऐप इस नाम से एक न्यू फोल्डर बनाइए, इसको मैं रिप्लेस कर देता हूँ। ये देखिए मैंने ऐप के नाम से फोल्डर बनाया, तो किधर गया ये, न्यू फोल्डर पे क्लिक करेंगे ऐप, ठीक है, इस नाम से मैंने बनाया, मैं पहले से ऐप बना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ उसको, आ, मैं ऐप वन कर देता हूँ ना, न्यू फोल्डर रीनेम करूँगा इसको, और इसको मैं ऐप वन कर देता हूँ, ऐप हाइपन वन। आप लोग ऐप के नाम से ही बना लीजिए, ऐप हाइपन वन के नाम से बना लीजिए, कोई इशू नहीं होगा। सेलेक्ट फोल्डर मैंने कर लिया इस तरीके से, इस पर क्लिक करूँगा तो सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद इसके अंदर आपको आना है index dot H T M L इस नाम से एक फाइल बनाना है, तो index dot H T M L इस तरीके डिफाइन कर देंगे, मैंने डिफाइन कर दिया। उसके बाद आपको इसको कट कर देना है। उसके बाद आपको एक और फाइल बनाना है। सबसे पहले तो यहाँ पर काम कर लेते हैं, उसके बाद फाइल बनाते हैं। तो इसका एक्सक्लेमेशन का सिंबल दीजिए और यहाँ पर सबसे पहले मैं यहाँ पर लिखता हूँ सी एच हाइफन ट्वेल्व, यानी कि चैप्टर ट्वेल्व है ये। यहाँ पर मैं आता हूँ एच वन से लिख देता हूँ E S six, E S six module, है ना, ES6 MODULE, ठीक है, इस तरीके से मैंने लिखा। इसको मैं ओपन विद गूगल क्रोम करूँगा, लेकिन यहाँ पर राइट क्लिक करना है और ओपन विद लाइव सर्वर पे क्लिक करना है इस तरीके से। तो ये लाइव सर्वर में ओपन होगा, क्रोम में ओपन हो जाएगा। ये देखिए ओपन हो गया। अब हम आगे काम करेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर आना है, एक इंडेक्स डॉट जे एस बना लेना है। इस तरीके से बनाइए जरा इंडेक्स डॉट जे एस, ठीक है, इंडेक्स डॉट जे एस हमने बनाया। यहाँ पर सबसे पहले अलर्ट लिखेंगे इस तरीके से, अलर्ट मैंने लिखा और इसको मैं लिंक कर दूंगा। कहाँ लिंक करूँगा, index dot H T M L में। तो यहाँ पर आइए जरा स्क्रिप्ट एस आर सी का यूज करिए जरा और लिंक कर दीजिए। क्या लिंक करेंगे हम, इंडेक्स डॉट जे एस वाला जो फाइल है उसको यहाँ पर लिंक कर देंगे। मैंने लिंक कर दिया, रिलोड करेंगे इस तरीके से, तो देखिए अलर्ट हो गया। इसका मतलब अब हम आगे काम कर सकते हैं, यानी कि अलर्ट हो रहा है, अब हम आगे काम कर सकते हैं, ठीक है।
तो हमें क्या करना है, एक और फाइल बना लेना है डेटा डॉट जे के नाम से। यहाँ पर आइए जरा, डेटा डॉट जे इस नाम से फाइल बनाइए। सपोज करो यानी कि जो डेटा डॉट जे है इसका आपको यूज करना है, यानी कि इसके अंदर का जो कोड है उसको यहाँ पर यूज करना है इंडेक्स डॉट जे में। सबसे पहले कुछ कोड लिख लेते हैं डेटा डॉट जे में। तो एक कांस्टेंट बनाइए जरा, रिजल्ट के नाम से मैंने कांस्टेंट बनाया, या किसी भी नाम से आप कांस्टेंट बना सकते हो। मैंने रिजल्ट के नाम से कांस्टेंट बनाया और इसका मैं एक एरे डिफिनेशन करता हूँ इस तरीके से, एरे ऑफ ऑब्जेक्ट का डिफिनेशन करता हूँ इसके अंदर। तो मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया, सबसे पहले इसमें मैंने नेम लिख दिया इस तरीके से, नेम में मैं लिख दिया कुमार। एक और प्रॉपर्टी बना लेता हूँ जरा रोल के नाम से, रोल, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ वन टू, इस तरीके से मैंने लिखा। एक और ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ, कॉपी पेस्ट कर लूँगा इसको, कंट्रोल सी करके मैंने कॉपी किया, कंट्रोल वी, और यहाँ पर मैं नेम की जगह कुमार की जगह आलोक कर देता हूँ और यहाँ पर मैंने वन टू थ्री कर दिया, ठीक है। एक और ऑब्जेक्ट बना लेंगे जरा, कॉमा देके कंट्रोल भी करेंगे। यहाँ पर मैंने लिख दिया सोनू, ठीक है, मैंने सोनू लिख दिया और यहाँ पर मैंने one two three four five कर दिया, ठीक है। इस तरीके से मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया है। अब इस ऑब्जेक्ट का यानी कि जो हमारा एरे ऑफ ऑब्जेक्ट है ये वाला, उसको हमें इंडेक्स डॉट जे में यूज करना है, यानी यानी कि यहाँ पर यूज करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे इसको यहाँ पर यूज, हमें इसको यहाँ से EXPORT करना होगा, यानी कि जो रिजल्ट नाम का आपका कांस्टेंट है इसको यहाँ से EXPORT कर दिया। तो EXPORT कीवर्ड का यूज करेंगे, उसके साथ डिफॉल्ट कीवर्ड लगाएंगे। तो EXPORT डिफॉल्ट और EXPORT स्टैंडर्ड दो तरीके से EXPORT किया जा सकता है। पहले तो डिफॉल्ट को समझ लीजिए, अपने कांस्टेंट का नाम इसके सामने लिख देंगे। तो EXPORT डिफॉल्ट हमने किया है यहाँ से रिजल्ट को, अब हम इसको यहाँ पर यूज कर सकते हैं, इंडेक्स डॉट जे में इसका हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो आइए जरा एक कांस्टेंट बनाएंगे। सबसे पहले हम कांस्टेंट बनाने की जरूरत नहीं, आपको डायरेक्ट IMPORT कीवर्ड लिखना है, इसे IMPORT, और जो भी आप किसी भी नाम से आपको यहाँ पर कांस्टेंट दे सकते हैं। बेसिकली जैसे मैंने डेटा के नाम से यहाँ पर कांस्टेंट दे दिया और यहाँ पर फ्रॉम कहाँ से IMPORT करना है डेटा को, यानी कि फ्रॉम कीवर्ड का यूज करेंगे और लिख देंगे लोकेशन अपना। तो लोकेशन हमारा क्या होगा, जहाँ पर इंडेक्स डॉट जे है वहीं पर है आपका डेटा डॉट जे एस, इसलिए लिख देंगे डेटा डॉट जे एस इस तरीके से, ठीक है। टर्मिनेट करेंगे। आप चाहें तो कंसोल डॉट लॉग में यहाँ पर प्रिंट करके देख लीजिए, कंसोल डॉट लॉग का यूज करेंगे और यहाँ पर डेटा को प्रिंट कर लेंगे, ठीक है। डेटा इस तरीके से मैंने प्रिंट किया, टर्मिनेट करेंगे, यहाँ पर आएंगे और मैंने रिलोड किया इस तरीके से। देखिए मैंने रिलोड कर दिया पेज को, इंस्पेक्ट करके कंसोल में जाऊंगा, कंसोल में हमें एक एरर मिल रहा होगा। देखिए अच्छा एरर मिल रहा होगा, uncaught syntax can not use import statement outside a module, ठीक है। यानी कि IMPORT स्टेटमेंट अगर हम इसमें यूज कर रहे हैं तो इसको बताना होगा, यानी कि इसका जो टाइप है उसको MODULE रखना होगा। तो जहां पर आपने लिंक किया है यहाँ पर आइए जरा, इसको बताइए जरा, इसका जो टाइप है वो MODULE है, तो टाइप का वैल्यू डिफाइन कर देंगे MODULE, इस तरह डिफाइन कर देना आपको, टाइप का वैल्यू यहाँ पर MODULE डिफाइन कर देना। अब जरा रिलोड करिए इस तरीके से, देखिए एरे आ गया। यहाँ पर जो डेटा था आपका डेटा डॉट जे एस का, वो डेटा यहाँ पर प्रिंट हो गया, ठीक है। तो ये हमने EXPORT डिफॉल्ट किया, यहाँ से हमने क्या किया, EXPORT डिफॉल्ट किया, यानी कि यहाँ पर देखिए डिफॉल्ट कीवर्ड लगा। हम चाहे तो EXPORT स्टैंडर्ड का भी यूज कर सकते हैं। अच्छा एक और चीज़ समझ लीजिए जरा, जब हम EXPORT डिफॉल्ट करेंगे, यानी कि जब भी आप EXPORT डिफॉल्ट करेंगे, रिजल्ट के नाम से हमने यहाँ पर EXPORT डिफॉल्ट किया है, बट हमने जब रिसीव किया इसको तो डेटा के नाम से रिसीव किया। तो जब आप EXPORT डिफॉल्ट करते हैं, और हाँ एक और चीज़, जब आप EXPORT डिफॉल्ट करते हैं ना तो किसी भी नाम से आप यहाँ पर उसको IMPORT कर सकते हैं, जैसे डेटा के नाम से उसका बिना मतलब कुछ भी और नाम दे देंगे तभी ये IMPORT हो जाएगा। लेकिन जब आप EXPORT स्टैंडर्ड करते हैं ना, यानी कि EXPORT स्टैंडर्ड करते हैं, तो जिस नाम से आपने यहाँ पर कांस्टेंट बनाया होगा उसी नाम से वहाँ पर रिसीव होगा, ठीक है।
एक और चीज़, जब आप EXPORT डिफ़ॉल्ट यूज करते हैं तो आप सिर्फ एक ही चीज़ को यानी कि इस पेज से सिर्फ एक चीज़ को डिफ़ॉल्ट कर पाएंगे, यानी कि एक चीज़ को EXPORT कर पाएंगे इसी कांस्टेंट को। लेकिन यही चीज़ अगर आपने EXPORT स्टैंडर्ड का यूज किया होता तो मल्टीपल चीज़ों को आप यहाँ से क्या कर सकते थे, यहाँ से भेज सकते थे, EXPORT कर सकते थे। कैसे? अभी हम दूसरा EXPORT नहीं लगा सकते, EXPORT डिफ़ॉल्ट दोबारा नहीं लगा सकते क्योंकि एक ही इसमें से होगा। अगर यही चीज़ आप EXPORT स्टैंडर्ड का यूज करें तो EXPORT स्टैंडर्ड कैसे यूज होता है, बस इसके सामने आपको यहाँ पर EXPORT कीवर्ड का यूज करना है, इस तरीके से EXPORT लगा देना है, तो इसको बोलते हैं EXPORT स्टैंडर्ड, ठीक है। अब अगर आपने डेटा के नाम से वहाँ पर रिसीव किया है, देखिए इंडेक्स डॉट जेएस में अपने डेटा के नाम से रिसीव किया, इसको डी स्ट्रक्चर करना होगा। डी स्ट्रक्चर का मतलब इसको कर्ली ब्रैकेट के अंदर रखना होगा। जब आप यहाँ से इस तरीके से EXPORT करेंगे ना तो यहाँ पर आपको जो भी फाइल IMPORT करेंगे उसको डी स्ट्रक्चर करना होगा, यानी कि कर्ली ब्रैकेट के अंदर एक एक करके रिसीव करना होगा। देखिए डेटा के नाम से हमने रिसीव किया है, एरर आएगा, क्या आएगा देखिए, क्या क्या एरर आ रहा है ये देखिए ना, request module data dot JS does not provide an export name data, क्योंकि यहाँ से हमने डेटा डॉट जेएस देखिए क्या प्रोवाइड करा है, EXPORT नेम रिजल्ट, ठीक है, इसको हमने यहाँ पे EXPORT किया रिजल्ट को, तो यहाँ पर हमें रिजल्ट के नाम से ही कांस्टेंट यानी कि वेरिएबल बनाना है, तो रिजल्ट के नाम से बनाइए जरा और इस रिजल्ट को यहाँ पर प्रिंट करिए। तो याद रहे जब भी आप EXPORT स्टैंडर्ड का यूज करेंगे तो आपको उसी नाम से यहाँ पर रिसीव करना है जिस नाम से आपने यहाँ पर EXPORT किया होगा। रिलोड करिए जरा, ये देखिए डेटा आ गया, ठीक है। तो EXPORT स्टैंडर्ड में फायदा क्या होता है कि आप मल्टीपल टाइम मानी यानी कि मल्टीपल डेटा को एक साथ, जैसे हम यहाँ से कोई फंक्शन भी चाहें तो EXPORT करना, एक कांस्टेंट बनाइए जरा लॉगिन फंक्शन के नाम से, लॉगिन फंक्शन इस नाम से मैंने कांस्टेंट बनाया इस तरीके से, और ये मैंने कांस्टेंट बनाया, ठीक है, लॉगिन फंक्शन। यहाँ पर मैं ईमेल को रिसीव कर लेता हूँ, वहीं से भेजूंगा ईमेल, और यहाँ पर मैंने पी डब्ल्यू डी इस तरीके से रिसीव किया पासवर्ड को, यहाँ पर इस तरीके से मैं यहाँ पर इसको जो है प्रॉमिस यहाँ से रिटर्न करने वाला हूँ, तो रिटर्न कीवर्ड का यूज करूँगा इस तरीके से, और रिटर्न इस तरीके से मैंने कीवर्ड का यूज किया, return keyword sorry return keyword का यूज करूँगा इस तरीके से, और यहाँ पर क्या करूँगा न्यू कीवर्ड के साथ न्यू कीवर्ड लिखूंगा सबसे पहले, और प्रॉमिस प्रॉमिसेस को मैं कॉल करूँगा, यानी कि जो प्रॉमिस है उसको बनाऊंगा। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले रिजॉल्व दे देता हूँ इस तरीके से, उसके बाद दूसरा पैरामीटर इसमें रिजेक्ट होता है वो दे देता हूँ, कॉल बैक दूंगा इस तरीके से, और मैं चेक कर लूँगा यहाँ पर इफ जो ईमेल आ रहा है हमारा, क्या ईमेल हमारा equals to equals to A at the rate Gmail dot com इसके बराबर है। अगर इसके बराबर है तो यहाँ पर काम करूँगा, अगर लेकिन इसके बराबर नहीं तो एल्स में जाऊँगा इस तरीके से, और यहाँ से मैं रिजेक्ट के अंदर कुछ मैसेज दूंगा। तो रिजेक्ट फंक्शन, रिजेक्ट को एज अ फंक्शन कॉल करेंगे और यहाँ पर लिख देंगे हम रॉन्ग ईमेल। क्या लिखा हमने, रॉन्ग ईमेल, ये मैंने लिख दिया, ठीक है। टर्मिनेट यहाँ पर कर दूंगा। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, अगर आपका ईमेल मैच कर गया तो फिर आपको पासवर्ड चेक करना है। इफ कंडीशन लगाइए जरा, पी डब्ल्यू डी के लिए चेक करेंगे, equals to equals to one two three four five, one two three four five, इस तरह से मैंने चेक किया। अगर इसके बराबर हमारा जो पासवर्ड आएगा, तो अभी हमने भेजा नहीं है, अभी हम इसको कॉल करेंगे तो भेजेंगे। पासवर्ड जो आएगा अगर इसका बराबर है तो यहाँ पर हम रिजॉल्व का यूज करेंगे इस तरीके से, और यहाँ पर क्या मैसेज देंगे, लॉगिन सक्सेस, यानी कि लॉगिन सक्सेस, ये मैंने मैसेज दे दिया, टर्मिनेट करूंगा। उसके बाद एल्स इसका क्या हो जाएगा, एल्स इसमें हम लोग रिजल्ट का यूज करेंगे एल्स के अंदर, यानी कि यहाँ पर आपको रिजेक्ट को या फंक्शन कॉल करना है और यहाँ पर लिख देना रॉन्ग पासवर्ड, रॉन्ग पासवर्ड, ये मैंने लिख दिया, ठीक है। यहाँ पर एक्सक्लेमेशन का सिंबल दे दूंगा। तो ये हमने एक फंक्शन बनाया है, इसको हमें EXPORT करना है यहाँ से। तो देखिए जरा यहाँ से, यानी कि इसी के सामने बस EXPORT कीवर्ड का यूज़ कर लेंगे। तो EXPORT कीवर्ड यहाँ पर लगाइए जरा इस तरीके से, EXPORT यहाँ से EXPORT होके कहाँ जाएगा, ये इंडेक्स डॉट जेएस में हम इसको रिक्वायर कर सकते हैं। तो पहले रिजल्ट को हमने यहाँ पर रिसीव किया, उसके बाद कॉमा लगा के हम जो हमारा लॉगिन फंक्शन है उसको रिसीव कर लेंगे। तो लॉगिन फंक्शन इसको ये, इसको भी यहाँ पर रिसीव करिए। अब इस लॉगिन फंक्शन को हमें कॉल करना होगा, क्योंकि ये प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है, तो हम यहाँ पर एक फंक्शन बना लेंगे। सबसे पहले एक कांस्टेंट बना लेंगे जरा, चेक यूजर के नाम से, चेक यूजर है ना, इस नाम से मैंने कांस्टेंट बनाया। कांस्टेंट क्यों बनाना पड़ रहा है, क्योंकि ये प्रॉमिस रिटर्न करेगा। या तो आप देन कीवर्ड देन और कैश हैंडल कर लीजिए तो कांस्टेंट आपको नहीं बनाना पड़ेगा, लेकिन अगर आपने ट्राई और कैश हैंडल करने की कोशिश की तो आपको कांस्टेंट बनाना पड़ेगा। इसलिए हमने ट्राई और कैश हैंडल करना है। ट्राई लिखूंगा, अपने फंक्शन को कॉल करूंगा, यानी कि जो हमारा लॉगिन फंक्शन उसको कॉल करेंगे इस तरीके से। यहाँ पर मैंने कॉल किया और देखिए यहाँ पर हम यहाँ से ईमेल भेज देंगे। सबसे पहले तो यहाँ पर ईमेल भेज दीजिए A at the rate Gmail dot com, ये मैंने भेजा। दूसरा हम पासवर्ड भेज देंगे यहाँ से वन टू थ्री फोर फाइव, ये मैंने भेजा है। जो भी रिजल्ट आएगा, जो भी वो रिटर्न करेगा, इसी को एक यहाँ पर एक वेरिएबल बना लेंगे जरा रिजल्ट के नाम से, नहीं रिजल्ट के नाम से नहीं बनाएंगे, रिस्पॉन्स के नाम से बनाइए। तो आर ई एस इस नाम से मैंने बनाया, ठीक है। इसको मैं अलर्ट में कर देता हूँ जरा, अलर्ट डिफाइन करूँगा इसके लिए, यानी कि रिस्पॉन्स जो भी आएगा वो अलर्ट हो जाएगा। जो भी एरर आएगा उसको कैश से हैंडल करेंगे। तो यहाँ पर कैश डिफाइन करिए इस तरीके से, और यहाँ पर एरर के नाम से एक पैरामीटर दीजिए, मैंने एरर के नाम से पैरामीटर दिया। और यहाँ पर क्या करूँगा, इसको भी मैं अलर्ट के अंदर रख देता हूँ, यानी कि जो भी एरर आएगा वो अलर्ट में पता चल जाएगा। टर्मिनेट करेंगे इस तरीके से, ठीक है। अभी देखिए क्या होगा, हमने लॉगिन आईडी और पासवर्ड सही भेजा है। अभी पेज रिलोड करते ही क्या आएगा, एक अलर्ट आएगा। देखिए हमने फंक्शन कॉल नहीं किया, यानी कि जो हमारा चेक यूजर वाला फंक्शन, इसको पेज लोड होते ही कॉल कर देंगे। जरा कंट्रोल भी करिए इस तरीके से और पेज लोड होते ही कॉल कर दीजिए। तो देखिए अभी क्या आएगा, अलर्ट में ऑब्जेक्ट आ रहा है, प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है। तो प्रॉमिस यहाँ पर थोड़ी देर का वेट करेंगे, यानी कि आपको यहाँ पर अवेट कीवर्ड लगाना है क्योंकि वो प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है, इसलिए अवेट कीवर्ड जब आपने यहाँ पर लगाया तो इस फंक्शन को आपको असिंक्रोनियस बनाना होगा, इसलिए यहाँ पर जो फंक्शन है इसके पहले यहाँ पर असिंक कीवर्ड लगा देंगे, ठीक है। बस आपको यहाँ पर आकर रिलोड करिए, देखिए क्या है, लॉगिन सक्सेस, ये मैसेज आ गया, लॉगिन सक्सेस आ रहा है, ये देखिए ध्यान से, है ना। अगर हम यहाँ से पासवर्ड गलत कर दें, जैसे मैंने पासवर्ड गलत कर दिया इस तरीके से, और अब देखिए मैंने पासवर्ड में कुछ चेंजेस कर दिया, कुछ एक्स्ट्रा नंबर डाल दूंगा, रिलोड करूंगा तो देखिए क्या है, रॉन्ग पासवर्ड। अगर हम पासवर्ड सही कर दें, यानी कि यहाँ पर हम पासवर्ड सही कर दें इस तरीके से, और यहाँ पर हम इसको गलत कर दें ईमेल को, तो क्या आएगा मैसेज अब, और रॉन्ग, यानी कि यहाँ पर क्या आ रहा है, यहाँ पर देखिए क्या आ रहा है, रॉन्ग ईमेल, ठीक है, रॉन्ग ईमेल। तो लाइव सर्वर चल रहा है, तो यहाँ पर जब आपका एक बार जैसे हमने यहाँ पर गलत कर दिया तो रॉन्ग ईमेल आएगा, इस तरीके से रिलोड करिए जरा, ये देखिए रॉन्ग ईमेल आया, ठीक है। अगर हम इसको सही कर दें, कंट्रोल जेड कर दें, तो क्या आएगा, लॉगिन सक्सेस। रिलोड करिए जरा इस तरीके से, ये देखिए लॉगिन सक्सेस का मैसेज आ गया, ये देखिए लॉगिन सक्सेस, ठीक है। तो हमारा जो कहने का मतलब यह है कि हमने एक फंक्शनैलिटी समझा, हमारा जो कोड है यानी कि EXPORT हमने किया किसको, लॉगिन फंक्शन को, तो ये आपका कोड आसान कर देते हैं। जैसे हमारे कुछ कोड ऐसे होते हैं जिनको हमें कई बार यूज करना होता है अपने project में, ठीक है। तो कुछ कोड ऐसा होगा, कुछ डेटा ऐसा होगा जिनको आपको अपने project में कई बार यूज करना है, तो उनको हम उनके लिए एक सेपरेट पेज बनाएंगे, उनको वहाँ से EXPORT करेंगे। EXPORT करने का मतलब क्या हुआ, यहाँ से हम EXPORT कर देंगे और इंडेक्स डॉट जे एस में जहाँ पर भी यूज़ करना होगा उसको हम यहाँ पर इस तरीके से रिक्वायर करके यूज़ कर लेंगे, यानी कि IMPORT करके उसको हम यूज़ कर सकते हैं। तो बस आपको इतना ध्यान रखना है कि जब आप EXPORT डिफ़ॉल्ट का यूज़ करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ आप एक ही चीज़ इसको EXPORT कर सकते हो और उसको रिसीव करने के लिए यहाँ पर आपको सेम वेरिएबल बनाने की जरूरत नहीं है। आप यानी कि डिफरेंट वेरिएबल भी बना सकते हो और उसको डी स्ट्रक्चर करने की जरूरत नहीं, क्योंकि उसमें एक ही चीज़ आएगा। लेकिन अगर आपने EXPORT स्टैंडर्ड का यूज किया, यानी कि यहाँ पर अगर आपने EXPORT स्टैंडर्ड का यूज किया, इस तरीके से यूज किया, EXPORT लगाया है, तो देखिए यहाँ से एक EXPORT हो रहा है और दूसरा आपका यहाँ से EXPORT हो रहा है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं EXPORT स्टैंडर्ड। तो अगर आपने EXPORT स्टैंडर्ड का यूज किया है तो जिस नाम से आपने EXPORT किया होगा, जैसे लॉगिन फंक्शन को यहाँ से EXPORT किया है, आपने यहाँ से रिजल्ट को EXPORT किया है, तो उसी नाम से यहाँ पर डी स्ट्रक्चर करेंगे, यानी कि पहले तो रिजल्ट को रिसीव कर लेंगे, उसके बाद लॉगिन फंक्शन को रिसीव कर लेंगे। ऐसा नहीं है कि पहले और बाद में रिसीव करिए, आप आगे पीछे भी इसको कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ से लॉगिन फंक्शन हटा के और इसके पहले कर देता हूँ लॉगिन फंक्शन को, इस तरीके से मैंने लॉगिन फंक्शन इससे पहले कर दिया, तो इससे मसला नहीं होगा। इसमें पहले लॉगिन फंक्शन आपका रिसीव हो जाएगा, उसके बाद रिजल्ट आपका रिसीव हो जाएगा, ठीक है, इससे कोई इशू नहीं होगा। देखिए यहाँ पर आ रहा है login function is not defined. अच्छा ये देखिए लॉगिन सक्सेस आ गया ना, इस तरीके से रिलोड करिए जरा, लॉगिन सक्सेस। तो अब जब हम चेंजेस करते हैं ना तो लाइव सर्वर हमारा पीछे से बैकग्राउंड से चलता रहता है। जैसे हमने यहाँ पर हटा दिया था इस चीज़ को, तो अभी क्या आएगा, login function is not defined, error आएगा। सबसे पहले तो ये कॉमा हटाइए जरा। अभी जो हमने लॉगिन फंक्शन यूज किया है, देखिए यही वाला एरर आया था ना, तो हमने हटाया था तो ये एरर आएगा। अभी हम यहाँ पर लगा देंगे तो हमारा एरर जो है वो सॉल्व हो जाएगा। देखिए है ना, लॉगिन सक्सेस आ गया इस तरीके से। और इंस्पेक्ट करके देखेंगे तो हमारा जो डेटा है कंसोल में वो भी आ रहा होगा। ये देखिए जरा, तो इस पर जरा प्रैक्टिस कर लीजिए आप लोग, यानी कि जो हमारा ये अब चैप्टर है आज का, इस पर प्रैक्टिस करिए। बस आपको दो बातों को ध्यान में रखना है, EXPORT स्टैंडर्ड और EXPORT डिफ़ॉल्ट। EXPORT स्टैंडर्ड में क्या होता है, जब मल्टीपल चीज़ों को आपको फ़ायदा मिलता है कि आप मल्टीपल चीज़ यहाँ से EXPORT कर सकते हैं EXPORT स्टैंडर्ड के थ्रू, और जिस नाम से आपने EXPORT किया होगा उसी नाम से आपको यहाँ पर IMPORT करना है, यानी कि डी स्ट्रक्चर करना है, ठीक है। कर्ली ब्रैकेट के अंदर ही आपको यहाँ पर रखना है, भले ही आपने एक ही चीज़ को EXPORT किया हो, लेकिन अगर आपने EXPORT स्टैंडर्ड का यूज किया है तो कर्ली ब्रैकेट के अंदर ही उसको रिसीव करेंगे, ठीक है, इस तरीके से। और अगर आपने EXPORT डिफ़ॉल्ट किया है, यानी कि एक ही चीज़ आप EXPORT डिफ़ॉल्ट यूज करेंगे डेटा डॉट जे एस के अंदर, तो सिर्फ एक ही चीज़ आप EXPORT कर पाएंगे, तो उसको डी स्ट्रक्चर करने की आवश्यकता नहीं है। और हाँ, सेम नेम से भी बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप चाहें तो किसी और नेम से भी बना सकते हैं। अभी हमने एग्जाम्पल देखा था, ठीक है। तो ये जो आपका कोड है बहुत काम का कोड है, इसको ज़रूर रखिए आप अपने पास, ठीक है। आप चाहें तो लॉगिन सिस्टम की फंक्शनलिटी इसी से बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आई होप क्लियर होगा। अगर किसी को इशू है जरूर पूछिए, आपकी हेल्प कर दी जाएगी। Thanks for enjoying the education of just for code. See you soon.